कांग्रेस और राष्ट्र निर्माण की गाथा। कमलनाथ के मीडिया सलाहकार पीयूष बबेले की ये किताब भारतीय जनता पार्टी को रास नहीं आ रही है, क्योंकि इसमें दक्षिणपंथी संगठनों, खासकर हिंदूवादी संगठनों, आरएसएस पर निशाना साधा गया है और इसकी कई बातों को भारतीय जनता पार्टी के नेता आपत्तिजनक बताते हैं और इतिहास के साथ छेड़छाड़ बताते हैं। हमारे साथ पीयूष बबेले मौजूद हैं। बबेले जी, इस किताब पर बीजेपी को बहुत ऐतराज है।
इस किताब पर पाकिस्तान के अलावा किसी को ऐतराज़ नहीं होना चाहिए। अगर इस किताब का आप कवर पेज देखें तो उसमें गांधी जी बने हैं, उसमें सरदार पटेल बने हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं, मौलाना आज़ाद हैं, तमाम देशभक्त जिसने हिंदुस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी हैं वो हैं। इनकी कुर्बानी पर सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को ऐतराज़ हो सकता है और किसी को नहीं हो सकता है। भाजपा को किस बात पर ऐतराज़ है, अगर आप मुझे स्पष्ट बताएँ तो मैं उसका जवाब दे सकता हूँ।
नहीं, आपने आपने इस किताब में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, हिंदू महासभा का नाम लिया और इन पर भी आपने आरोप लगाया है कि ये जो है, इन्होंने भी देश तोड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, इन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया। ख़ासतौर पर वीर सावरकर के बारे में भी आपने बात कही, उसे भारतीय जनता पार्टी उन्हें एक राष्ट्रभक्त कहती है।
सावरकर के आगे वीर नाम के कोई शब्द इतिहास में, कोई व्यक्ति इतिहास में नहीं हुए हैं। एक विनायक विनायक दामोदर सावरकर नाम के व्यक्ति जरूर हुए हैं। उनके बारे में अगर आप, आप पूछ रहे हैं तो ये तो लिखित पढ़त में है, कोई मैं इतिहास तो जो विकृत कर रहे हैं वो इसके बारे में सोचें। भारत छोड़ो आंदोलन का विरोध सावरकर ने लिखकर किया है, ये सबको पता है, ये तो सूरज की तरह चमकता हुआ तथ्य है। दूसरी बात, हिंदू महासभा ने और खासकर सावरकर ने जिन्ना से पहले हिंदू राष्ट्र की मांग उठाई थी, उसके बाद पाकिस्तान की मांग उठी। ये बात पीयूष बबेले नहीं कह रहे हैं। संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अपनी पुस्तक पाकिस्तान अथवा भारत का विभाजन में ये स्पष्ट रूप से लिखी है, कोई भी पढ़ सकता है। भारत सरकार ने ये किताब छापी है, वहां पढ़ने भाजपा के मंत्रियों के दस्तखत से ये किताब छपी है। तीसरी बात जो हिंदू महासभा की है, तो हिंदू महासभा के बारे में श्यामा प्रसाद मुखर्जी को पत्र लिखा था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, गृह मंत्री ने, और ये स्पष्ट कहा था कि मुझे इस बात में कोई संदेह नहीं है कि इस महात्मा गांधी की हत्या के पीछे हिंदू महासभा के एक वर्ग का नाम है। और ये भी आप जाके कोई भी देख ले, भगवान जाने लोग क्यों देखना नहीं चाहते हैं, क्या विनायक दामोदर सावरकर महात्मा गांधी की हत्या के आरोपी नहीं थे? क्या वो हत्या के आरोपियों के कटघरे में खड़े नहीं हुए? क्या ऐसी दुनिया की बेस्ट सेलर किताबें उपलब्ध नहीं हैं जिसमें उनके और नाथूराम गोडसे के स्पष्ट संबंधों का जिक्र नहीं है? तो जो बात सच है, मैं तो इस देश को प्रेम करता हूं, कांग्रेस पार्टी देश को प्रेम करती है, तो जो भी देशभक्त हैं उनकी तारीफ है, और जो देश के खिलाफ रहे उनकी सच्चाई तो देश के सामने लानी पड़ेगी। अगर हम सच्चाई देश को नहीं बताएंगे तो जो कुछ गोडसेवादियों ने आजकल फर्जी राष्ट्रवाद की दुकान खोल ली है, वो भारत माता के सच्चे राष्ट्रवाद को छुपा देंगे। उस छुपाने के प्रयास को, सच्ची वीरता को छुपाने की जो तिकड़में अपनाई जा रही हैं, उनको, उनके ऊपर से धूल हटाने का काम यह पुस्तक करेगी और भारत माता की आज़ादी की लड़ाई की और राष्ट्र निर्माण की सच्ची कहानी बालकों के सामने, जनता के सामने लाएगी।
नहीं, पर इसमें बीजेपी कहती है कि पंडित नेहरू ने ही डॉक्टर अंबेडकर को हराने का षड्यंत्र रचा और सुभाष चंद्र बोस को नीचा दिखाया।
ये बीजेपी कहती है, बीजेपी क्या है, मुझे लगना बिना पढ़े लिखे लोगों का एक अंतर्राष्ट्रीय गैंग बनती जा रही है। उन्हें पता है सुभाष चंद्र बोस ने अपनी आत्मकथा में लिखा है कि नेहरू मेरे नेता हैं। भगत सिंह ने अपने पत्रों में लिखा है कि मुझे नेहरू देश के सबसे बड़े नेता हैं। और जब सरदार भगत सिंह जेल के अंदर बंद थे तो पंडित जवाहरलाल नेहरू उनसे मिलने जेल में गए थे। भाजपा बताए कि आरएसएस और हिंदू महासभा का कौन सा नेता उनसे मिलने गया था, ये जरा देश के सामने लेके आए।
बबेले जी, आपने एक किताब लिखी, बड़ी छोटी सी किताब है, हालांकि इसी से विवाद शुरू हो गया। आने वाले समय में ये तो लगता है कि एक ट्रेलर है, पूरी फिल्म तो बाकी है।
असल में हो क्या रहा है कि एक अज्ञानता की आंधी चल पड़ी है देश में। ये पीयूष बबेले इसके लेखक भी मत कहिए, ये तो पहले से जो सब दर्ज है, जो सरदार पटेल ने लिखा है, जो मौलाना आज़ाद ने लिखा है, जो डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा है, बड़ी बड़ी किताबें सबने लिखी हैं, तो मैंने तो उन्हीं के हिस्से उठा के छोटे छोटे में इसमें छाप दिए हैं। तो ये जो प्रोपेगेंडा मशीनरी भारत की भाजपा की है और दुष्प्रचार अभियान जो इनका चल रहा है, उसको जब हम सच का आईना दिखाते हैं तो इन्हें तकलीफ होती है। मेरी कोशिश तो ये है कि जो अंधेरा फैलाया जा रहा है उसमें एक दीपक जलाऊं ताकि उसकी रोशनी के में, उसके मध्यम प्रकाश में सच्चाई दिखाई दे। और भगत सिंह हैं, सुखदेव हैं, राजगुरु हैं, महात्मा गांधी हैं, मौलाना आज़ाद हैं, जिनने देश के लिए वाकई अपना बलिदान दिया है, कार्य किए हैं, उनको जनता सम्मान करे और जिनने देश से गद्दारी की है उनकी जनता पहचान करे।
और भी किताबें आपकी आने वाली हैं इस विषय पर।
इस विषय एक किताब मेरी अभी जल्दी आएगी, महात्मा गांधी के ऊपर, दिल्ली से प्रकाशित हो रही है, महात्मा गांधी सियासत और सांप्रदायिकता। उसके बाद अगर सब ठीक ठाक चलता रहा तो एक आएगी महात्मा गांधी मिथक और सत्य। इसके पहले मेरी बेस्ट सेलर किताब ऑलरेडी है जो 2019 में आई थी, ये पंडित जवाहर नेहरू मिथक और सत्य, जो लोगों ने पढ़ी। तो ये तो सच्चाइयाँ अब सामने देश के धीरे धीरे आनी है। जब झूठ मुखर होता है तो सच को भी उठ के खड़ा होना पड़ता है और जवाब देना पड़ता है।
पीयूष बबेले जी का दावा है कि ये किताब उन्होंने राष्ट्रभक्तों के महिमा मंडन के लिए लिखी है। हालांकि बीजेपी इससे इत्तेफाक नहीं रखती, उसके नज़रिए में राष्ट्रभक्ति की परिभाषा अलग है। जिसे कांग्रेस राष्ट्रभक्त नहीं मानती उसे बीजेपी वीर मानती है। तो ये विवाद लंबा है और इस विवाद के पीछे की सच्चाई इतिहास के पन्नों में दर्ज है। कैमरामैन सुरेश कटियार के साथ अतुल पाठक, स्वराज एक्सप्रेस, भोपाल।
madhya pradesh की हर छोटी बड़ी खबर से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए MP Swaraj.